प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। आज इस व्याख्यान में हम माध्य विचलन को ज्ञात करने के लिए कुछ उदाहरण लेकर सूत्रों द्वारा हल करने का प्रयास करेंगे। और इससे पूर्व के व्याख्यान में हमने अपकिरण के माप कौन-कौन से हैं और क्या उपयोग है उसके, और माध्य विचलन जो महत्वपूर्ण अपकिरण का माप है इसको कैसे ज्ञात किया जाता है, इसके संकेताक्षर क्या है और कौन-कौन सी रीतियां हैं, इसके बारे में विस्तार से चर्चा की थी। और आज हम जिन सूत्रों का वर्णन हम पहले कर चुके हैं उनके आधार पर माध्य विचलन कैसे ज्ञात किया जाता है इसके कुछ उदाहरण हल करेंगे। और आज व्यक्तिगत श्रेणी का एक प्रश्न हम ले रहे हैं जिसे प्रत्यक्ष विधि से भी करेंगे और लघु विधि द्वारा भी हल करेंगे। और माध्य विचलन के लिए ये जो प्रश्न है यह मैंने कैलाशनाथ नागर की पुस्तक में से लिया है और ये कई बार परीक्षाओं में आ चुका है। प्रश्न इस प्रकार पूछा गया है कि निम्नांकित नौ विद्यार्थियों के भार के आंकड़े दिए गए हैं, इनसे समांतर माध्य और मध्यिका की सहायता से माध्य विचलन की गणना कीजिए। तो पहले हम इस प्रश्न को प्रत्यक्ष विधि द्वारा हल कर रहे हैं और प्रश्न केवल इतना सा दिया हुआ है जो मैं आपको अभी पढ़ के सुनाया मैंने कि नौ विद्यार्थियों के भार के आंकड़े हैं जिनसे समांतर माध्य और मध्यिका दोनों से ही माध्य विचलन की गणना कीजिए और माध्य विचलन का गुणांक भी ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम इस प्रश्न को इस प्रकार से लिख देंगे। यद्यपि ये जो समंक आपको दिखाई दे रहे हैं x के रूप में भार किलोग्राम है विद्यार्थियों के, ये व्यक्तिगत श्रेणी में हैं और ये सीक्वेंस में नहीं दिए हुए हैं, लेकिन हमको माध्य विचलन ज्ञात करना है समांतर माध्य से और साथ-साथ में मध्यिका से भी ज्ञात करना है। इसलिए जब भी हमें व्यक्तिगत श्रेणी से मध्यिका ज्ञात करनी होती है तो सबसे पहले उन्हें सही क्रम में जमाया जाता है, चाहे आरोही क्रम या अवरोही क्रम। तो सबसे पहले हम इन्हें जमा लेते हैं और क्रम संख्या के साथ में जमा लेते हैं। तो इस तरह से हमने जमा लिए, यहाँ क्रम संख्या लिख दी एक से लेकर नौ तक, और उसके बाद में उसके संबंधित जो समंक है वो लिख दिए।
तो इस तरह से हमारे पास में एक तो क्रम संख्या आ गई और दूसरी आ गई भार किलोग्राम में, अर्थात ये हमने इस तरह से व्यवस्थित कर दिया। और व्यवस्थित करने के बाद में सबसे पहला हमारा काम क्या रहेगा, सबसे पहला हमारा काम रहेगा कि माध्य विचलन की गणना करनी है मध्यिका से भी और समांतर माध्य से। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि मध्यिका से गणना करना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले मध्यिका ज्ञात करेंगे। अर्थात ये प्रश्न है, इसको हमने सही तरीके से जमा लिया है और सही तरीके से जमाने के बाद में हमारे पास में जो एन है वो नौ है और मध्यिका ज्ञात करने के लिए हमारा जो सूत्र है हम याद करेंगे, जब मध्यिका ज्ञात की थी तब हमारा सूत्र है size of n plus one upon two item. सभी को याद है, नहीं तो एक बार फिर से रिमाइंड कीजिए। मध्यिका ज्ञात करने का व्यक्तिगत श्रेणी में सूत्र होता है size of n plus one upon two item, और उससे पहले उसे व्यवस्थित क्रम में जमाना होता है जो भी हमारे समंक होते हैं। तो पहले हमने व्यवस्थित क्रम में जमा लिया और उसके बाद हमने इस सूत्र में सूत्र को यहाँ लिख दिया और उस सूत्र में इन संग, इस के अनुसार हल करने का प्रयास शुरू किया। तो सबसे पहले हमने लिख दिया साइज ऑफ एन कितने हैं, नौ, तो नाइन प्लस वन नौ, यहाँ पे आपको देखेंगे, आप इसमें देखिए नौ, कुल हमने गिन लिए थे पद कितने हैं नौ, इस कारण से हमने वहाँ पे एन ये जो लिखा हुआ है एन ये यहाँ पे लिख दिया, एन बराबर नौ है इसलिए नौ प्लस एक बटा दो तो हो गए दस बटे दो यानी कि पाँच, और पांचवां पद, पांचवां पद क्या है इसमें देखेंगे, पांचवां पद है एक दो तीन चार पाँच, पांचवां पद पचास है, अर्थात हमारा एन जो होगा वो क्या होगा, फिफ्टी होगा। क्यों? क्योंकि ये पांचवें क्रम पे है और पांचवां पद पचास है, इसलिए हमारा मध्य का पचास है और इस पचास से हम माध्य विचलन की गणना कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पचास को यहाँ रख देंगे, मध्य का बराबर पचास से विचलन। अब इसमें लिखा है प्लस व माइनस छोड़कर, क्योंकि हमने पहले भी जब सूत्रों का आ, वर्णन किया था, सूत्रों का जब हमने सूत्रों पर चर्चा की थी तो हमने देखा था कि सूत्र में मध्य का ज्ञात करने के बाद में जब हम मध्यिका से माध्य विचलन ज्ञात करते हैं तो पूरी श्रेणी का जो x है अर्थात जो मूल पद है उसका जिस माध्य से हम अर्थात सांख्यिकी माप से विचलन लेना चाहते हैं उसको हम लिख लेते हैं, उसका अंतर ज्ञात करके हम इस तरह से लिख देंगे। अब अंतर ज्ञात करके ही कह रहे हैं, लेकिन ऊपर हम लिख रहे हैं डी, डी फॉर डिविएशन। तो जब डेविएशन लेते हैं और उसके साथ में मॉड्यूलस लगा देते हैं, दो खड़े पाया दोनों तरफ कर देते हैं, इसका मतलब है हम यहाँ पे केवल अंतर को ही लिखेंगे, जो माइनस के हैं वो भी प्लस के हो जाएंगे। तो 45 में से 50 गए, 50 मध्य का है और 45 क्या है हमारा एक्स है, इसलिए पहला एक्स है 45, 45 में से मध्य का 50 गया, पीछे रह गए 5। चूंकि माइनस के हैं लेकिन यहाँ पे हम माइनस प्लस के चिन्हों को छोड़ रहे हैं, गणितीय चिन्हों को यहाँ पे हम नहीं लिखेंगे। तो क्या हो गया, हमने लिख दिए 5। फिर 47 में से 47 और 50 के बीच का अंतर है 3, फिर 47 और 50 का बीच का अंतर 3, फिर 49 और 50 के बीच में डिफरेंस है 1। इस तरह से हमने इनका अंतर ज्ञात कर दिया और अंतर ज्ञात करके यहाँ पर लिख दिया। इस तरह से कंटिन्यू हमने लिख दिया। लिखने के बाद में ये जो कहलाएगा वो कहलाएगा डी एम इन मॉड्यूलस, यानी कि x minus M, x ये और एम ये, x minus m, x minus m जो हमने निकाला है, ये पूरी सीरीज बन गई। सीरीज बनने के बाद में इसको हम जोड़ेंगे तो ये जो जोड़ आएगी वो summation D M in modulus कहलाएगा। और हमारा जो सूत्र होता है वो होता है, हमारा सूत्र होता है माध्य विचलन ज्ञात करने का मध्यिका से summation D M upon N. तो समेशन डी एम कितना आया है ये देखिए बयालीस, फोर्टी टू, और एन कितना है 9। तो हम इस, इसको इसमें सूत्र में रख लेंगे, बयालीस बटे नौ, forty nine divided by nine, forty two divided by nine जो हो जाएगा कितना, बयालीस में नौ का भाग देने पर 4.67। ये हमारा माध्य विचलन ज्ञात हो गया। माध्य विचलन व्यक्तिगत श्रेणी में बहुत इजी तरीके से ज्ञात किया जा सकता है, जैसा कि हमने देखा। अब आगे हम बढ़ेंगे और माध्य विचलन का गुणांक ज्ञात करेंगे। तो गुणांक के लिए मैं यहाँ पे, आ, जोर देकर कहना चाहूँगा, जब भी गुणांक ज्ञात किया जाता है तो जिससे जो ज्ञात किया बटा जिससे ज्ञात किया, अर्थात हमने ज्ञात किया क्या है, हमने ज्ञात किया है माध्य विचलन, जो कितना आया 4.67। किससे ज्ञात किया है, मध्यिका से, है ना, मध्यिका से। मध्यिका कितनी आई है, मध्यिका आई थी 50। तो जो ज्ञात किया है अर्थात माध्य विचलन बटा जिससे ज्ञात किया अर्थात मध्यिका, तो 4.67 बटे 50। जब 4.67 में 50 का भाग देंगे तो हमारा जो उत्तर है, उत्तर है वो आएगा point zero nine three four. इसका मतलब ये है कि इस श्रेणी का माध्य विचलन point zero nine three four है, इसका मतलब बहुत कम है, ज़्यादा नहीं है। तो जो हमने मध्य का ज्ञात की है या केंद्रीय प्रवृत्ति का माप ज्ञात किया है, उसका समंक श्रेणी के साथ में ज़्यादा अंतर नहीं है, अर्थात समंक श्रेणी काफ़ी स्थिर है, स्टेबिलिटी है इसमें। यानी जो हम केंद्रीय प्रवृत्ति का माप ज्ञात कर रहे हैं, उस माप के साथ जब अन्य पदों का अंतर ज्ञात करते हैं, विचलन ज्ञात करते हैं, तो बहुत ज़्यादा विचलन नहीं है। ये इसका निष्कर्ष निकलेगा। अब हम ज्ञात करना चाह रहे हैं समांतर माध्य से माध्य विचलन की गणना। तो समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है, तो प्रश्न था, ये भार के आंकड़े दिए हुए हैं, तो सबसे पहले समांतर माध्य जब ज्ञात करते हैं तो सूत्र होता है समय x bar is equal to summation x upon n. तो हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, जो भार के आंकड़े दिए हुए ये एक्स कहलाएंगे, इसका जोड़ करेंगे तो ये हो जाएगा समेशन एक्स। समेशन एक्स कितने हैं, फोर सिक्सटी एट, और एन कितना है, नाइन। तो हम सूत्र में रख देंगे समेशन एक्स अपॉन एन, यानी कि चार सौ अड़सठ बटे नौ। जब चार सौ अड़सठ में नौ का भाग देते हैं तो बावन आते हैं, फिफ्टी टू आता है, अर्थात x bar is equal to fifty two. हमारा समांतर माध्य बावन है। अब जब समांतर माध्य ज्ञात हो गया तो उसके बाद हमारा क्या रहेगा, उसके बाद हमारा एक तो ये सीरीज लिखनी होगी समांतर माध्य में, इसी के साथ जोड़ सकते हैं, लेकिन यदि कभी अलग से पूछा जाए तो इसका कोई औचित्य नहीं होता है। ये केवल मध्य का ज्ञात करते हैं तब ये वाला भी लिखना है, और समांतर माध्य से भी करना है तो भी ये लिखना है। यदि एक से ही पूछा जाए, मान लेते हैं समांतर माध्य से, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको जोड़कर जो समेशन एक्स कहलाएगी उसमें एन का भाग दे देंगे। एन का भाग देने के बाद में जो भी संख्या आती है उसको यहाँ पे लिखकर ये वाली सीरीज बनाएंगे। अर्थात मध्यका से पूछा जाए तो मध्यका जोड़नी है, अन्यथा केवल इससे ही हमारा हल करना है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम जो 52 आए हैं वो यहाँ पे लिख देंगे, माध्य बराबर बावन से विचलन। तो अब क्या करेंगे, 52 आया हमारा समांतर माध्य, उसका इस x के साथ में अंतर ज्ञात करेंगे। तो d x bar in modulus कैसे ज्ञात करेंगे, x माइनस एक्स बार, और मॉडुलस लिखा है इसका मतलब है केवल अंतर को देखेंगे। तो 45 में से बावन गए कितने रह गए, सात, ये लिख दिया हमने। फिर सैंतालीस में से बावन गए, अंतर ज्ञात करना है, सैंतालीस और बावन का अंतर पाँच, फिर सैंतालीस, अगला सैंतालीस और बावन का अंतर फिर पाँच, फिर फोर्टी नाइन और फिफ्टी टू का डिफरेंस थ्री। इस तरह से हम ये पूरी सीरीज ज्ञात कर देंगे, अर्थात d x bar in modulus ज्ञात कर लेंगे, d x bar in modulus, फिर इसकी जोड़ कर लेंगे, वो कहलाएगी summation d x bar in modulus. और फिर क्या होगा, सूत्र हमारा सिंपल है, mean deviation from mean Mean deviation from mean is equal to summation d x bar in modulus upon n, यानी कि हमारा जो समेशन डी एक्स बार कितना आया था, summation d x bar in modulus 44 और एन कितना है 9, तो इसको हम सूत्र में रख देंगे और सूत्र में रख दिया हमने 44 डिवाइडेड बाई 9, तो कितना आया 4.89। ये हमारा माध्य विचलन ज्ञात हुआ है समांतर माध्य के आधार पर। अब हम इससे माध्य विचलन का गुणांक ज्ञात करेंगे। तो मैंने बताया था माध्य विचलन का गुणांक ज्ञात करने के लिए चाहे माध्य विचलन का गुणांक ज्ञात करें या फिर प्रमाप विचलन का गुणांक ज्ञात करें, सूत्र वैसा ही रहता है। सूत्र है जो ज्ञात किया बटा जिससे ज्ञात किया। ज्ञात क्या किया हमने, माध्य विचलन ज्ञात किया है, कितना आया 4.89, किससे ज्ञात किया है, एक्स बार से ज्ञात किया है, एक्स बार से ज्ञात किया है 52 से, अर्थात ज्ञात किया हमने माध्य विचलन 4.89, किससे ज्ञात किया, मध-, समांतर माध्य से, यानी 52। तो 4.89 डिवाइडेड बाई 52 is equal to उत्तर आ जाएगा हमारा four point zero nine four zero, जो क्या बताता है, माध्य विचलन का गुणांक बताता है, जो ये कहता है कि इस श्रेणी में केंद्रीय प्रवृत्ति के माप बहुत हद तक समंक श्रेणी का प्रतिनिधित्व करते हैं। इस व्याख्यान में हम इतना ही अध्ययन करेंगे। अगले व्याख्यान में हम इसी प्रश्न को लघु रीति द्वारा भी हल करेंगे। धन्यवाद।